ब्रेक के बाद आपके सुआगत है वाकई विभाजन और विस्थापन का वक्त तकलीब दे तो था लेकिन ये तकलीब कम क्यों नहीं हो रही ये एहम हो चला है अब राजिस्थान देश के उन राज्यों में आता है जहां पर विस्थापितों की संख्या सबसे जादा है एकिन फिर भी राजिस सरकार के विस्थापितों को लेकर बनाएगे नीतियां सवालों के घेरें रहती है जैसे नागरिक्ता ही एक मसला है दिसंबर में किंदर ने नागरिक्ता को लेकर एक एहम फैसला किया लिकिन फर्वरी में भी नागरिक्ता लेने वाले पारिशान है हमारे सहयोगी विने पंत ने जैपूर में विस्थापितों के उस वर्ग से बात की जो संभ्रान्त है लिक नागरिकता का इंतजार कर रहे हैं पाग विस्थापित लोग आज भी अपने हग के लिए जूज रहे हैं जहां एक तरफ से केंदर सरकार की तरफ से तमाम दावी किये गए हैं नोटिफिकिशन निकाले गए हैं उसके बावजूद जो मूर्स विदाए हैं वो इनको अभी भी प्राप्त नहीं हो पारे हैं उसके बावजुद इनको जो नोटिफिकेशन वहाँ से जारी हुए हैं वो केवल महज कागजी ही रह गए हैं और दरातल पर नहीं उतर पाए हैं सर हम आपसे जानना चाहेंगे पहले तो यह जानना चाहेंगे तरह एक संस्था हैं आपकी जो पाग विसाबित लोगों के लिए कारयत है क्या वो संस्था हैं किस किस तरह की समस्या हैं वो आपके सामने हैं देखिए यह हमें समझना पड़ेगा कि एक बहुत बड़ा जेनोसाइड जिसे अंग्रीजी में कहते हैं पूरी की पूरी एक population को ही साफ किया जा रहा है हमारे पडोस के अंदर और ये आज से नहीं 60-70 साल से सिलसिला चल रहा है तो इसका एतिहासिक पेक्षे है कि जो हिंदू और सिक विभाजन के बाद वहां रह गए थे उनका नैसरगिक हक इस धर्ती पर बनता है या नहीं बनता है और जब ये वरतमान सरकार शासन में आयी थी तो इन्होंने अपने मैनिफेस्टों में भात रखी थी कि हाँ यहाँ पर refugees की तरह शरणार्थियों की तरह आएंगे यह हलांकि शब्द बड़ा अपमानजनक है यह तो इनका घर है मैं तो इनका घर है ने आने की स्वतंतरता होनी चाहिए और केंदर सरकार ने बहुत सहरदाता पूरवक हमारे इस mission में हमें साहता दी है हमें आशिरवाद दिया है और हर तरह के notifications जिसमें citizenship, visas, इनके लिए job permits हर तरह की जो सुविधा है उसके इंदर सरकार दे सकती है उसके notifications आचुके है यह विशय बहुत करोणा से और बहुत पिड़ादायक विशय है कि इन लोगों को वहाँ पर सिर्फ अपना धर्म follow करनी के लिए प्रतारिट किया जाता है कोई आदमी अपना घर छोड़ के भहिया इतनी दूर नहीं आता है तो कोई उसके context है उसका संदर्म है कि यह लोग क्यों वहाँ से निकल के आ रहे हैं तो जो केंदर सरकार जितनी उर्जा निवेश कर चुकी है उतनी हमारी करबद प्रातना राजय सरकार से भी है कि वह उन नोटिफिकेशन को लागू करें ताकि इन गरीब लोगों को तकलीफ पाए हुए इन सताय हुए लोगों को अपना देश अपना स्थान और इनको सम्मान जनक जीवन जीने का एक अफसर मिले है तो दीखिए जैसे कि यहां पर डॉक साब ने बताया कि किस तरह की परिशानिया सामने आ रही है और अब आगे जानेगए सर हम आपसे जाना चाहेंगे किस तरह का जो गजट है वो आया है नोटिफिशन आये हैं और क्या समस्या है जो है अब सामने आ रही है दो पार्ट हैं इस विशे के एक पार्ट तो ये है कि कुछ ऐसे लोग हैं जिनको अभी साथ साल पूरे नहीं हैं नागरिकता के लिए अपलाई करने के जो मिनिमम पातरता का समय है लेकिन भारत सरकार ने उनकी वीजा की एपलिकेशन जो उनका विजिट वीजा था उसको स्थाई वीजा में कनवर्ट करने के लिए या उनकी shelter सीख करने के लिए शरण मांगने के लिए जो उन्होंने visa मांगा था उस पर अमल करते वे उनकी तकलीफ को समझते वे उनको long term visa grant किया वो लोग भारत में रह रहे हैं भारत के समविधान का पालन कर रहे हैं ऐसे लोगों को मूलभूत मानवा दिकार के तौर पे हमारी डिमांड थी कि इनको driving license भारत के समविधान कानून के तहट दिया जाए वलिए उसको कम समय के लिए दिया जाए और धीरे धीरे वो हर साल या दो साल में extend हो और पाक nation on long term visa लिख कर के दिया जाए ऐसे ही कोई इनके पास ID किसी भी प्रकार की नहीं होती है अपना पाकिस्तानी पासपोर्ट भारत सरकार को surrender कर देते हैं और यह बिना ID के गूमने वाले लोग हैं और यहां पर आने के बाद पूरा system इनके पीछे लग जाता है क्योंकि यह पाक nation है तो यह सुविदाय जब भारत सरकार ने दी यह एक notification है जिसकी copy में आपको दूँगा 19 अगस 2016 को इनको भारत में नौकरी करने की permission दी गई है इनको भारत में छोटा मोटा व्यवसाय करने की permission दी गई है इनको भारत में अपने स्वैम के उपयोग के लिए एक unit का छोटा घर लेने की permission दी गई है लेकिन जब हम संबंदिट department हो में जाते हैं जैसे हम subregistrar या registrar office में जाते हैं कि साब इनके लिए गर कोई घर लेंगे तो क्या इनकी registry कैसे करवाई जाएगी तो उनके पास इसका कोई जवाब नहीं क्योंकि राज्य सरकार direction नहीं देती home department direction नहीं देता और इसी प्रकार से बाकी की जो सुविदाएं हैं license authorities के पास जाते हैं driving license के लिए तो उनके पास कोई जवाब नहीं होता जब pen card बनवाते हैं तो इनका pen card जब हम long term वीजा की copy दे के बनाते हैं एक बार issue हुए हुए कई pen card वापस cancel कर दिये गए हैं तो यह समझ में नहीं आ रहा कि होगा कैसे ग्रह विबाग नौकरी करने की permission भी जैसे तैसे follow करके grant कर देता है employer को लिख देता है कि हम नौकरी पर रख सकते हैं इसका TDS कैसे कटेगा इनकी taxation कैसे होगी बैंकों में आज तक बहुत सारी किसी भी बैंक में ये आज तक गजट की copy राज्य सरकार के द्वारा नहीं पहुंचाई गई है कि आप इनका एक single saving account खोल सकते हैं तो ये तकनीकी दिक्कतें इतनी जादा हैं इसी प्रकार से अभी भारत सरकार ने 23 दिसंबर 2016 को ऐसा एक इसके बावजूद अभी कहीं पर भी राजिस्तान के किसी भी तीन जिलो को राजिस्तान में दिया है कि आप अपने आगी फाइले राज्य सरकार को बेजें फाइल दिल्ली न जा करके राज्य स्तर पे उसका निस्तारण हो जाएगा लेकिन किसी कलेक्टरेट में किसी भी स्तर पे कोई correspondence नहीं है कोई सूचना नहीं है कोई जानकारी नहीं है लोग 18-18 साल से 20-20 साल से बैठे वे हैं इंतजार कर रहे हैं उनका रोज यूमलेशन हो रहा है उनको कभी CID के आगे भुगतना पड़ता है कभी कहीं पातरता पूरी करके समविधान के दियेवे अधिकार को पाने के लिए भी एक आदमी अपनी जिन्दगी में कितना प्रताडित हो सकता है सिस्टम के द्वारा ये उसका उधारन है इतने इतने समय के बाद 19 अगस्त का notification राज्ये में कहीं पे लागू नहीं हो पाया है 23 दिसंबर का notification राज्ये में कहीं पे भी लागू नहीं हो पाया है तो इसको हम क्या कहे है मतलब ये राज्ये सरकार का failure है राज्ये सरकार के घ्रह मंत्राले का failure है या bureaucratic failure है पता नहीं लेकिन इन प्रताडित लोगों के लिए तो ये failure एक उम्मीद की किरन जगती है और फिर सब कुछ खतम होता सा लगता है तो दुबारा से फिर ऐसा ही हो रहा है मतलब history repeat हो रही है कश्ट बढ़ते जा रहे हैं परिशानियां बढ़ती जा रही हैं दिन निकलते जा रहे हैं समाधान कोई दिख नहीं रहा है तो हमारा निवेदन है के सरकार केंदर सरकार ने जितना clear तरीके से जितना साफसुत्रे तरीके से इनके बारे में सब बातें नोटिफिकेशन में लिखके दी हैं उसको जितना जल्दी हो सके लागू करें कैम्प लगाएं और इन सब लोगों को इनकी जिन्दगी की जो सबसे बड़ी खुशी है मतलब किसी के इनको ये बोला जाए कि अगर कोई अपनी जान देने से तुमारे परिवार को नागरिकता मिल जाएगी तो मैं शूर हूँ कि अपनी जान देने के लिए भी आदमी तय साथ यहां पर डॉकसाम मुझूद हैं और इनसे जानेंगे सर किस सlor की परिशानी के सामने आपको कर नापड़ा जैसा है कि आपने इनवी पाकिसान से किया और और जैने और भी कही ऐसे पोनाए परिशानी के सामने है versus फ्रिय्सटरी को यहां धन्यवाद कहता हूं ग्य कि उन्होंने भी हमारे लिए इतना सोचा और ये सब गजेट में आ चुका है जो के एक फर्स टाइम ऐसा हुआ है कि इस गजेट में इस नट डैट के वो लिखा गया है कि ये कर लो उसने लिखा हुए टाइम फ्रेम के साथ लिखा है कि जी इतने दिनों में ये प्रोसेस हो जाएगा साथ दिनों में ल्टीवी अप्रूव हो जाएगी उसके बाद ये ल्टीवी अप्रूव होने के बाद जो हमें लांग टरम वीजा मिलता है उसके बाद ये दुबारा से सेंटर गवर्मेंट में means one and two months के पूरे process में हमें पांच साल की LTV approved मिल सकती है चोके इस government ने first time किया है लेकिन इह होने के बाद क्या हमें वो सारी facilities मिल गई सेंटर गवर्मेंट ने time frame कर दिया और उसके बाद ये चीज़ डिपार्टमेंट concerns डिपार्टमेंट को ये भेज दी कही है या नहीं भेज दी कही है वो हमें नहीं पता लेकिन अब तक वो चीज़ें implement नहीं हो पाई है जैसे एक छोटा सा हम एक LTV के साथ साथ हम लोग चाते हैं कि जी हमें रहने की सुविधा मिल जाए सेंटर गवर्मेंट ने time बता दिया कि इत time frame में आप लोगो को ये चीज़ें मिल जाएंगे अगस्त का ये notification है अभी तक implement नहीं हुआ उसके साथ इन्होंने का ता FRO account जो आप वहां से आ सकते हो एक बैंक में account खोल सकते हो अभी तक वो नहीं हुआ जिसके लिए हम आज भी परेशान है कि कहां हम अपाना account खोल सकते हैं तो ये चोटी चोटी सी चीज़े हैं जो सेंटर गवर्मेंट ने time frame बताया हुआ है कि LTV दे सकते हैं LTV approved हो जाएगी दो मैंनों में आप with immediate effect बाकी facilities जो हमें दी गई हैं वो हो जाएगी लेकिन with immediate effect सेंटर गवर्मेंट के बाद कहने के बाद भी अब तक जो concern department हैं उन्होंने अब तक नहीं implement किये हैं हम सब से request करते हैं सेंटर गवर्मेंट स्टेट गवर्मेंट होम डिपार्टमेंट कलेक्टर अफ आल स्टेट्स नाट जस्ट वन के मैं कहूंगा राज़स्टान आल स्टेट आफ इंडिया कि प्लीज हमारी सुनो हमारी सुनने और हमारी हल्प करो चोग के बहुत जरूरी है हम वहाँ से दुखी वहाँ हम लोग पाकिस्तान में हम लोग हिंदू है इसलिए वहाँ नहीं रह सकते यहाँ हम लोग पाकिस्तानी है इसलिए नहीं रह सकते फिर कहां जाए हम कौन सी कंट्री है जहां हम जाके रह सकते है प्लीज, help us तो देखिए पीडा काफी दुगदाई है सुनने वाला कोई नहीं है केंद्र सरकार की तरफ से नोटिस जारी होता है लेकिन राजस सरकार उस नोटिस पर अम लेने करती आईए जानते हैं मरसा तो और भी कुछ लोग मोजोद हैं सर कलेक्टर को पावर दिया गया दो साल के लिए नागरिक्ता को लेके नोटिफिकेशन आया वे दो मैने बीच चुके लेकिन अभी तक किसी तरह से लागू नहीं हुआ क्या समस्या है आपके सामने कलेक्टर को तक 23 डिसमबर को जैसे जेविया ने बताया कि के उनको नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं के आप नागरिता दे सकते हैं उनको पावर दिया गया है राज्य सरकार की तरह से अपना से सेंटर गवर्वर्मेंट से पर अभी तक उसमें कोई भी हैं जिनके सारे चीजें कंप्लीट हैं इंक्वारी वगएरा तो उस पे कंप्लीट फाइल्स वहाँ पर कलेक्टर में पड़ी हुए हैं जो सिर्फ मैं यहां की बात कर रहा हूं पर वह आगे नहीं जा रही हैं क्यूंकि इसलिए नहीं जा रही है कि राज्य सरकार का वह देंगे तब तक वह आगे नीच बढ़ेंगी तो मेरी सब सेंटर गोवर्मेंट से भी राज्य सरकार से भी नवीदन है कि इस चीज को थोड़ा सा सीरियस ले ले क्यूंकि इसमें बहुत ही प्रॉब्लम्स आ रही हैं दूसरे जो नोटिफिकेशन आएं फैसलेटीज वाले जो राज्य सरकार आपने सेंटर गोवर्मेंट ने दी हैं उनके भी इंफिलेमिटेशन हो जाया है तो बहुत बड़िया है हमारा तो यही है सबसे नवीदन है। जो नोटिफिकेशन आए हैं उनपी इंफिलेमिटेशन के लिए कुछ बूला जाए कहा कह चाए है ताकि यह काम हो और हमारे लिए इजी सब चीज़ें हो जाएं जो हमें अभी अभी दिक्कतें आ रही हैं उसमें हमें बहुत सारी परिशानी है बस यही कहना चाहूँ है सुदी कि यहां पर जो लोग मौझूद हैं कई तरह की समस्याओं का सामना उनको करना पड़ रहा है सर मैं आप से जानना चाहूँगा किस तरह की समस्याओं यहां पर आ रही है आप अभी अकाउंट नहीं खुला सकते नहीं रहने के लिए कुछ ले सकते हैं हाला कि नोटिफिकेशन तो जारी हुआ है लेकिन लागू नहीं हुआ सरी नोटिफिकेशन तो जारी हुआ है बड़ आन ग्राउंट देखा जाए तो कोई भी जो है यहां पर इंप्लिमेशन नहीं है और बाकी जैसे अभी सेंट्रल गवर्ण करें हम धन्यवाद करना चाहेंगे कि उन्होंने सभी अपने वो मलब सुईदायं वगरे दी हुई ह और नोटिफिकेशन वगरे भी पासओड हुए है पड़ यहां पर राइस्थान गवर्मेंट की तरफ से कुछ भी नहीं किया जा रहा है अभी जश्ट अभी हम एक दो महीने पहले भी जैसे मिले करे थे कि आपको सी आईडी इंटेलिजन सभी चीज़ किलियर हो चुकी है और आपको नगरता दिया जाने वाला है पड़ा भी आन गराउंड जब जाते करते हैं तो वही भी है कोई प्रोसीजर नहीं है बस ऐसे ही है सब तो जब भी कोई बड़ी मुश्किल से जोब बगरे लेना उन समय दिकत भी आती है और पता चलता है कि जब जोब मिली है तो जो भी छूड जाती है प्रोसीजर के चकर में और गूमने के चकर में तो यह की रिकोष्ट करना जाते हैं को जोड़के हम करना चाते हैं कि जैसे भी हो सके तो हमें जितना हो सके सिटीजनशिफ दी जाए दसाल हो गया है में यह आपर आए हुए तो देखिए काफी लंबा समय बीच चुका है CID इंटेलिजन्स की क्लिरेंस भी मिल चुकी लिकिन उसके बावजूद भी कई तरह की समस्यां यहां पर हैं जो राजिस्तान का ग्रैवी बाग है कहीं ना कहीं उसकी लेट लतीफी के चलते इन लोगों को समस्यां के सामना कर चार में दोजारे में चार में दे दी उसे मेरा पूरा नहीं था कि दिन कम दे नगर दन नहीं मिली फिर के साथ में मिलेगी साथ में काफ़ दिये तेरा को मिलेगी तेरा में काफ़ दिये कभी कुछ नहीं हुआ अभी बहुत तंग हैं रोजगार से तंग हैं कभी कभी सोच झाहे अदर का रहा ना इदर का रहा टि-वी में सोना कि मोदी का कुता ना घर का रहा ना गाट का रहा हम ना हिंदुस्ताती रे ना पाकिस्तानी रहा ह Надо हिंदु ना मुसल्मान हम अधर दोनों जान टूब गए ग़र बीठा है we possível सुनते थे कि हिंदुस्तान धर्मी मुलक है हम धर्मी मुलक में आए हमारा दोखाना हराब हो गया हम क्या करें इस वाकित में टैम क्या है मेरी घरवाली बिमार है उसका कोई बाल बच्चा नहीं है मेरे दो घरवाली आए दूसरी बिमार है वो ड्राक्टरों के लास फारग हो मैं खुट टूट गई है, मैं लाचार हूँ, एक लड़की विद्वा है, वो तीनों मरिज को सेमा करती है, पैसा कहा से लिया हूँ, दो बचे मजदूरी का काम करते हैं, तो हम तो तंग है, हम इसी तीज़ को देख के यह कहता है, इसे खुद कशी करना ठीक है, तो हम तंग ह हैं, के रहा हमने क्या किया है, मैंने कहमेरे लोग को गलत काव तो नहीं किया, कभी करते है, कि तरहां को होगी, पहले जन्ता ανार्त पर लिए पर souhrTwo आप जन्ता को वोड़ दिए, लोग जन्टा को नहीं पेंद्स्कीति contest & वोड़की सुधिते 5 को बगवान को इस दास करी अभर को लिभ दोता है, फिर बेल काड़ मिलता है तो हिनुस्तानीयों के मेरा हमें को परिशानी को सीवा हम नोगों को कोई कायम तायम ही नी है राद दें टेर्प्रिशन उक्रट इप जो गया है कि जोत पर पर क्यों गये पलाना काम क्योंग गया है इधर क्यों है हम लोग जोपर क्योंगे कि देहीं हैं काफी हतास हैं लोग सरकार की तरफ से किसी भी तरह की कोई मदद इनको नहीं मिल रही है काफी लोग अमारे साथ और भी यहाँ पर मौजूद हैं तर आपको किस तरह की समस्याओं का सामने यहाँ पर करना पड़ रहा है जो मूलबू सुविदा हैं वो भी आप लोगों को मु यह उनी चाहिए ताकि यह लोग यहाँ पर रह सकें सुरक्षित रह सकें अभी यह खुद को यहाँ पर सुरक्षित भी मैसूद नहीं कर पा रहे हैं सार आपको किस तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है यूर्टोजीक और किरायर ज्यादा बड़ा देते हैं तो जितनी हमारे आप रहर है तो इसीग ही परिशानी है दिह जो लोग यहाँ पर रह रहर और हैं स्रकार की तब से किसी तरह की कोई सुविदा नहीं कर हिए झाल झाल